सुप्रभात आज मैं दूजी कक्षा नवीयर की छात्रा आपके सामने एक कवीता प्रस्तित करने जा रही हूँ जिसका शिश्यक है जीवन का लक्ष पहले मैं आपको लक्ष के बारे में कुछ बताना जाओ हमारे जीवन में लक्ष का होना बहुत ही ज़रूरी है एक विद्यार्थी जिसका सही से मन पढ़ाई में लग रहा हो बिना लक्ष के वो भी मुर्जाय हुए फूल की तरह होता है हमारी इस प्यार इसी दुनिया में जो भी लोग अपनी जीवन में सफर हुए है जिन्होंने भी अपनी जीवन में कुछ कर दिखाया है उनमें सबसे बड़ी खासियत यही होती है कि उनका जीवन में एक लक्ष होता है तो चलिए आज मैं इसी विशे पर आपको एक छोटी सी कवीता सुनाती है जीवन का लक्ष ही सपनों को साकार बनाता है जीवन का लक्ष ही अपनों को अपना बनाता है जीवन का लक्ष ही दुनिया को बदल जाता है जीवन का लक्ष ही होटो पर मुस्कान लाता है जीवन का लक्ष ही खुशिया बेशुमार लाता है इसके बगएर विद्यार्थी ना पढ़ पाता है ना कुछ कर पाता है पस उसका समय यूँ ही बीटता जाता है इसके बगएर मनुश्य ना कुछ कर पाता है, बस खुद में ही खुद में खोता जाता है इसके बगएर उजारे में बस अंधेरा नजर आता है इसके बगएर खुशियों में भी खुशिया नजर नहीं आती है इसके बगेर चांदनी की रात में भी आसमान खाली-खाली नजर आता है इसके बगेर खुशियों में भी खुशिया नजर नहीं आती है जीवन का लक्ष ही मनुष्य को सफलता की ओर लिख चलता है अंत में मैं आपको यही कहना चाहूंगे कि अगर हमारे जीवन में हमारा लक्ष होगा तो हम सफलता को जरूर प्राप करेंगे धन्यवाद एवं शुक्ते